अस्सलाम अलैकुम चौथे चौथे प्यारी प्यारी बच्चों, welcome back to my kaknu cartoon. आज आपको हम एक न्यू कहानी सुनाने लगाए हैं, तो चलो शुरू करते हैं। एक दफा अस्मा को नींद नहीं आ रही थी, उसने हनिया से कहा, एम अपी मोज को एक कहानी सुना दो। तो हनिया में अस्मा को एक जंगल की कहानी सुनाई। हनिया ने कहानी सुनानी शुरू की।
एक दफ़ा एक बहुत बड़ा जंगल था, वहाँ पर बहुत से जनवार रहते थे। सबसे चालाक जनवार लोम्बार्डी थी।
एक दफा लोम्बार्डी ने देखा कि एक आदमी जंगल में घूम रहा है। ये देखकर उसने सोचा कि वो इसका शिकार करेगी। फिर वो सोचने लगी कि वो इसका शिकार कैसी करेगी। फिर उसने सोचा, मैं जा के शेर को फंसाती हूं, फिर वो इस आदमी का शिकार कर लेगा और बदले में मुझको भी खाने के लिए कुछ गोश्त दे देगा। सोचकर Chalak lombari
शेर की तलाश में निकाल परी काफी देर। उसने शेर से कहा, शेरगी शेरगी किया आपको पता है हमारी जंगल में एक शिकारी आया हुआ है वो, और मैंने उसको ये कहते भी सुना है कि मैं जंगल चोते मोते जानवरों का शिकार करूंगा और जंगल का राजा अपने साथ ले जाएगा और अपना गुलाम बना कर रखेगा। ये सुनकर शेर को गुस्सा आ गया। शेर ने कहा, किया बकवास करती हो, जंगल का बादशाह हूं मैं, कोई मुझको गुलाम नहीं बना सकता। लोम्बार्डी ने कहा, शेरगी यही तो मैं सोच रहा थी कि उस नमकोल की इतनी हिम्मत कैसे होगी।
शेर लोम्बारी के पिछाए चलता गया था कि वो उस इंसान को ढूंढ के उसको सजा दी सकिए। फिर आखिर उनको वो आदमी मिल ही गया। आदमी ने जब शेर और लोम्बारी को सथती देखा तो समझ गया कुछ तो गड़बड़ है। फिर वो आदमी दूसरी तरफ माउन करके खड़ा हो गया और ऊंचा ऊंचा बोलने लगा कि ये लोम्बारी अभी तक शेर को ले का एक नहीं, इसने तो कहा था जल्दी सी आ जाऊंगी, अब देखो इतना वक्त लगा दिया इसने शेर को फंसाने। मैं कह तो रही थी शेर को फंसाना मेरे लिए जरा मुश्किल नहीं है। शेर ने सुन लिया। शेर ने सोचा कि लोम्बारी की ही कोई चाल है और लोम्बारी को कहा, तुझको तो बाद में देखूंगा, फिर वहां से भग गया। इस तरह उस इंसान ने अपनी चालाकी की से अपनी जान बचा ली। इस कहानी से हमने सीखा कि इंसान सबसे ज्यादा चालाक है, अगर वो चाहिए तो सब कुछ कर सकती है। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ब्लेस्ड, खुदा हाफिज।